रास्ती शैक्षिक अनसंधानेवं प्रशिक्षन परिशत के केंद्रिये शैक्षिक प्राउद्यूगी की संस्थान द्वारा निर्मित प्रस्तुत है कक्षा एक के छात्रों के लिए कारिक्रम दादा जी तादा जी जंगल की सफाई की एक कहानी सुनाएंगे आलेक अशुक गुप्ता का है और इसे प्रस्तुत कर रहे हैं अजीत गुप्ता दोस्तो जय हिंद तो सब मुस्कुरा रहे हैं क्यों न मुस्कुराओ दादा जी आने वाले हैं तो आईए दादा जी हमारे दोस्त आपका इंतजार कर रहे हैं बच्चो राम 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 दादा जी राम राम बच्चो तुम सबको कल की बातें याद है ना हाँ दादा जी याद है और बच्चो मुझे भी याद है पूछो क्या याद है क्या अरे इसमें पूछने की क्या बात है बस यही कि मुझे आज तुम से कुछ बातें जो करनी है अरे हाँ खूब याद आया एक कहानी याद आ गए ताटा जी कहानी याद आ गए तब इस सुनाईए ना सुनाते हैं सुनाते हैं तो बच्चो सुनो एक कहानी एक जंगल था उस जंगल में एक खरगोश भी रहता था उसका नाम था छोट चोटू बहुत साफ सुथरा और होशियार था उसे गंदगी जरा भी पसंद नहीं थी सुबा उटकर उसका पहला काम सफाई का ही होता था हाथ मूँ धोना, दांट साफ करना, फिर घर में जाडू लगाना वो अपने घर का एक एक सामान कपड़ा लेकर पौशता था घर का सारा कुड़ा कच्रा घर से दूर ले जाकर घूरे पज़ डालाता था इसके बाद वो नहा धोकर, साफ सुथरा होकर, साफ कपड़े पहनता था और फिर कुछ खा पी कर घूमने निकल जाता था तादा दी, खरगोष क्या खाता है? अरे मेरे नन्ने मुन्ने बच्चो, खरगोष तो सबजियां खाता है खरगोष को लाल लाल गाजर, हरी हरी पत्ता गोभी, सफेद मूली या शलजम बहुत अच्छे लगते हैं इन सब चीजों को खाने और खूब काम करने की वज़ा से छोटू खूब तगड़ा हो गया लेकिन प्यारे बच्चो, जंगल के और दूसरे जानवर बड़े आलसी थे बड़े आलसी थे, सफाई में तो उनका बिलकुल मन नहीं लगता था छोटू ने जानवरों को कई बार संजाया अरे भाईया, जंगल के इस कूड़े को घर के बाहर ना डाल कर जंगल से दूर जाना करो पर जंगल के किसी भी जानवर ने छोटू की बात पर ध्यान नहीं दिया पूछो क्यों? क्यों? अरे तो इसमें पूछने की क्या बात है छोटू को गंदगी बिलकुल पसंद नहीं थी इसी लिए छोटू को घर में रहने पर भी बहुत परेशानी होती थी पूछो क्यों? क्यों? अरे तो इसमें पूछने की क्या बात है अरे भाई जब सारे जंगल में बदवू फैल रही थी तो क्या वो बदवू छोटू के घर में नहीं पहुँच रही होगी फिर घर चाहे कितना भी साफ हो जब चारों तरफ बदवू फैल रही हो तो घर में कैसे बैठा जा सकता है अब छोटू क्या करता अपने घर में सफाई करने का भी कोई फायदा नहीं था बाहर तो गंदगी थी बेचारे ने जंगल के जानवरों को समझाने की बहुतेरी कोशिश की लेकिन कोई भी अब गंदगी के इतने बड़े धेर को साफ करने को तयार नहीं था छोटू को तो सभी धंगा देते और उसकी अच्छी और सच्छी बात को हसी में उड़ा देते अब बच्चो तुम्हीं बताओ छोटा सा खरगोश भला क्या करता जब किसी ने नहीं सुनी तो गंदगी और बढ़ती चली गई फिर जो होना था वो ही हुआ अरे होना क्या था सब के सब बिमार हो गए पूछो क्यों इसमें भला पूछने की क्या बात है छोटू कहता ठक गया छोटू कहता ठक गया नहीं सुनता है कोई जहां जहां है गंदगी वहीं बिमारी होए अरे मेरे प्यारे बच्चो तुम भी मेरे साथ साथ बोलो छोटू कहता ठक गया नहीं सुनता है कोई जहां जहां है गंदगी वहीं बिमारी होए फिर क्यो हुआ दादाची अरे ये तो अच्छा हुआ कि छोटू जंगल छोड़ कर अपनी नानी के घर चला गया क्या कहा छोटू की नानी के घर चला गया हां जंगल में बिमारी फैल गई अब तुम ही सोचो जहां गंदगी वहां क्या होता है सोचो सोचो आप भी बताईए दादाची अरे भाई जहां गंदगी होती है वहां होते हैं मच्छर मक्षी समझे इन मच्छर मक्षियों से ही फैलती हैं बहुत सी बीमारिया ये मच्छर बहुत छोटे होते हैं मगर ये जब काठ लेते हैं तो बड़े हाती को भी पचार देते हैं हा तो प्यारे बच्चो मैं सुना रहा था छोटू की कहानी कुस दिन तो नोने रोध होकर काटे फिर एक दिन चडिया रानी छोटू के घर गई उसने देखा छोटू जी तो लगे हैं अपने घर की सफाई करने में तो चडिया बोली क्या बोली क्या बोली चडिया वो बोली छोटू भईया आओ बाहर जंगल में है सभी बिमार जंगल में हैं सभी बिमार चलो किसी डाक्टर को लाएं देख दवा देख करे इलाज प्यारे बच्चो बोलो बोलो तुम भी मेरे साथ बोलो छोटू भईया आओ बाहर जंगल में हैं सभी बिमार चलो किसी डाक्टर को लाएं देख दवा दे करे इलाज तो बच्चो फिर क्या था चिडिया रानी और छोटू खरगोश दोनों जल्दी जल्दी डाक्टर कालू भालू के पास पहुंचे वहाँ उन्होंने उसे बताया कि डाक्टर साहाब जंगल में मलेरिया फैल गया है सभी जानवर बीमार हो गए है आप जल्दी चलिए डाक्टर साहाब जल्दी चलिए डाक्टर कालू भालू ने जब ये बास सुनी तो वो फॉरन अपनी दवाओं की पेटी लेकर उनके साथ जंगल की ओर चल दिया डाक्टर कालू भालू जब जंगल में आया और गंदगी देखी तो सभ जानवरों को खूब डाड लगाई खूब डाड लगाई और बोला ये सब क्या है क्या है ये सब क्या आप लोग सफाई नहीं करते इस जंगल में सिवाए छोटू खरगोश के घर के और किसी का घर साफ नहीं है इसलिए तो तुम सब बिमार हो देखो मैं तुम सब का इलाज इसी शर्थ पर कर सकता हूँ कि तुम सब लोग ना केवल खुद साफ सुथरे रहोगे बलकि अपने घरों को और अपनी आज पास की सभी जगहों को साफ रखा करोगे ताता ची पिर उन बिमार जानवरों ने क्या कहा अरे कहते क्या बिमारी से इतने परेशान हो चुके थे कि उन्होंने डाक्टर की सारी बातें चुक चाप माल ली और कहा डाक्टर साफ अब हम वैसे ही साफ सुथरे रहेंगे जैसे छोटू खरगोश रहता है फिर क्या हुआ दादाजी अरे होना क्या था सारे जंगल में सभाई रहने लगी सभी पशू पक्षी साफ सुथरे रहने लगे अरे हाँ याद आया मुझे भी तो अपने घर की सफाई करके नहा धोकर प्रार्थना के लिए मंदिर जाना है अच्छा बच्चो राम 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 कर दो कर दो दो